Students, I am Dr.Raju Sharma. आज आज हम अध्ययन करेंगे हवा के निक्षेपण द्वारा कार्य निर्मित भू आकृतियों का। हवा अपने निक्षेपण कार्य में काफी महत्वपूर्ण स्थिति अदा करती है, लेकिन हवा द्वारा निक्षेपण कार्य एक निश्चित गति में नहीं होता। हवा की गति मंद पड़ने पर हवा अपने भारी पदार्थों को उनके भार के अनुसार जगह-जगह छोड़ती चलती है। हवा के मार्ग में अवरोध आ जाने पर भी पदार्थों का निक्षेपण होने लगता है। यह निक्षेपण कभी-कभी अस्थायी होता है, जो हवा के दूसरे झोंके में पुनः आगे बढ़ जाता है, लेकिन अधिकांश निक्षेपण स्थायी होते हैं। स्थायी निक्षेपण वायु निक्षेपण कहलाते हैं। बालू के भारी कण निकट यानी कि धरातल के निकट और बा, और बारीक धूल के कण मरुस्थल के बाहर बहुत दूर तक निक्षेपित होते हैं। मरुस्थलों में बालू के निक्षेपण से बालू का स्तूप बन जाते हैं। समुद्र तटों अथवा झील के समीप बालू के कणों के क्रम रूप से होने वाले निक्षेपण द्वारा धीरे-धीरे परत के परत जमा होते जाते हैं, जो कालांतर में कठोर हो जाने के कारण बालू का प्रस्तर का रूप धारण कर लेते हैं। मरुस्थलों से दूर निक्षेपित धूल से लोयस मैदानों की रचना होती है। हवा के निक्षेपण द्वारा निर्मित भू आकृतियों में बालू का स्तूप सब सर्वाधिक प्रमुख भू आकृति है। बालू का स्तूप मरुस्थलीय प्रदेशों की एक विशेष प्रकार की आकृति होती है, जो मरुस्थलों में बालू और रेत के कणों के एक स्थान पर एकत्रित होने से बनती है। बालू का स्तूपों का निक्षेपण भिन्न भिन्न आकृति में होता है। इनकी रचना पर कई बातों का प्रभाव पड़ता है, जैसे बालू की मात्रा, वायु की दिशा और शक्ति, वायु मार्ग में अवरोध, बालू संचय का स्थान, बालू का स्तूप की जो ये रचना होती है इसमें बालू की मात्रा का सबसे अधिक प्रभाव होता है। बालू का स्तूपों की रचना बालू की मात्रा पर बहुत अधिक निर्भर करती है। जहां बालू की मात्रा अधिक होती है वहीं इनकी रचना संभव होती है। उदाहरण के लिए सहारा, कालाहारी, यूटाह और थार मरुस्थलों में इसी कारण बालू का स्तूप अधिक पाए जाते हैं। वायु की दिशा और शक्ति का भी बालू का स्तूपों की रचना पर बहुत अधिक प्रभाव पड़ता है। बालू का स्तूप के आकार, प्रकार और दिशा और विस्तार को ये बहुत अधिक प्रभावित करते हैं। प्रचंड रूप से चलने वाली आंधियां विशाल स्तूपों का सृजन करती हैं और मंद हवा से केवल बालू पर उर्मी चिन्ह ही प्रकट हो पाते हैं। बालू का स्तूपों की रचना के लिए बालू से लदी हुई वायु के मार्ग में अवरोध होना आवश्यक है। वृक्ष, झाड़ियां, सघन वन, ऊंची चट्टानें, टीला और घास के मैदान, ये सब अवरोध का कार्य करते हैं। यहाँ तक कि बालू का टुकड़ा टुकड़ा जो कि अपने आसपास के क्षेत्र से ऊंचा हो जाता है, वो भी अवरोध का कार्य कर सकता है। किसी स्थान पर बालू का संचय वायु की गति मंद पड़ने पर होता है, इसलिए उस स्थान की प्रकृति का उस पर बड़ा प्रभाव होता है। स्थान की प्रकृति वायु के अवरोध के लिए कार्य करती है। अतः बालू का स्तूप का निर्माण क्षेत्र जो है वो काफी विस्तृत और अवरोध वाला होना चाहिए। बालू का स्तूप मरुस्थलीय प्रदेशों की एक विशेष प्रकार की आकृति होते हैं। इनकी रचना बालू और रेत और रेत के कणों के एक स्थान पर एकत्रित होने से होती है। अतः वे टीले और कटक जो वायु द्वारा उड़ाकर लाई गई बालू से बनते हैं, बालू का स्तूप कहलाते हैं। होम्स का कहना है कि बालू का कोई टीला या कटक जिसके शिखर होता है, बालू का स्तूप कहलाता है। बालू का स्तूप अपने आकार में कई प्रकार के होते हैं। यदि वो टीले की आकृति में हो, वे या वो गोल या अंडाकार भी हो सकते हैं, किंतु कुछ स्तूपों की जो रूपरेखा होती है वो बड़ी अनियमित होती है। बालू का स्तूपों की जो कटके हैं वो छोटी, लंबी, सीधी या वक्र हो सकती हैं।
कहीं पूर्ण स्तूपाकार या चपटे या फैले हुए या कहीं अर्धचंद्राकार, कहीं छोटी पहाड़ियों के रूप में एक दूसरे से सटे हुए, मतलब किसी भी रूप में ये बालू का स्तूप पाए जा सकते हैं। इस प्रकार से जो इनकी आकृति है उनमें व्यापक भिन्नता पाई जाती है। जिन भागों में वायु के चलने की दिशा बदलती रहती है वहाँ स्तूपों का कोई निश्चित आकार नहीं होता। कभी-कभी बालू का स्तूपों पर उगने वाली वनस्पति भी उनके आकार को अनियमित बना देती है। बालू का स्तूपों का आकार, प्रकार और विशालता बालू की प्रचुरता पर निर्भर करती है। जिन प्रदेशों में बालू की मात्रा अधिक होती है और तेज आंधियां चला करती हैं, उनमें बालू का स्तूपों की साधारण ऊंचाई 30 मीटर तक होती है। थार के मरुस्थल में 15 मीटर से 65 मीटर तक ऊंचे बालू का स्तूप पाए जाते हैं। अधिक ऊंचे स्तूप थार के पश्चिमी भाग में मिलते हैं। सहारा मरुस्थल में तो 180 मीटर ऊंचे बालू का स्तूप तक मिल जाते हैं। बाली, बालू का जो स्तूप होते हैं वो स्थिति के अनुसार कई प्रकार के होते हैं, जैसे तटीय बालू का स्तूप, झील तटीय बालू का स्तूप, नदी तटीय बालू का स्तूप और मरुस्थलीय बालू का स्तूप। आकृति के अनुसार बालू का स्तूपों के कई प्रकार होते हैं, जैसे अनुप्रस्थ बालू का स्तूप, अनुदैर्ध्य या पवनानुवर्ती बालू का स्तूप, शृंगपुच्छ बालू का स्तूप, यू आकार के बालू का स्तूप, सीव तारा बालू का स्तूप और बरखान। बालू का स्तूप अधिकांशतः अपने स्थान पर स्थिर नहीं पाए जाते, उनका हमेशा स्थानांतरण होता रहता है। आंधी के वेग से स्तूपों के ढाल की बालू सरक सरक कर आगे बढ़ जाती है और शिखर पर पहुंचकर दूसरी ओर के ढाल पर गिर जाती है। इस प्रकार स्तूप का एक ओर का पदार्थ शनै शनै दूसरी ओर जमा होता जाता है। साथ ही साथ आंधी के वेग के साथ शिखर भी आंधी चलने की दिशा में थोड़ा आगे बढ़ जाता है। धीरे धीरे संपूर्ण स्तूप ही अपने स्थान से आगे बढ़ जाता है। इसी को बालू का स्तूप का खिसकना या पलायन कहते हैं। स्तूपों की यात्रा तभी समाप्त होती है जब उनके पथ में कोई ऐसी बाधा उपस्थित हो जो आंधी के वेग को रोक सके और इस प्रकार बालू को गतिविहीन करके आगे बढ़ने से रोक सके। ऐसी बाधाएं अधिकतर वृक्ष आदि की पंक्तियाँ वनस्पति से ढकी हुई भूमि होती हैं। बालू का स्तूपों का स्थानांतरण हानिकारक सिद्ध होता है। इनके स्थानांतरण से मार्ग में बाधाएँ छोटे छोटे वनों का ढकना, कृषिगत क्षेत्रों में रेत का भर रेत का भर जाना, मरुस्थलों को बढ़ावा देना होता है। इनकी रेत मानव बस्तियों, शहरों और गाँवों तक प्रवेश कर जाती है, जिससे वहाँ रहने वाले लोगों को काफ़ी कठिनाई होती है। भारत के थार के मरुस्थल में और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में इनकी संख्या निरंतर बढ़ती जा रही है। मध्य एशिया में ऐसे कई मतलब शहर हैं जो बालू का स्तूप से प्रभावित हैं। बालू का स्तूप मानव के लिए उपयोगी भी होते हैं। बालू बालू वर्षा के जल को सोख लेती है, इसलिए मरुस्थलों में अति अल्प वर्षा होते हुए भी बालू का स्तूपों में समाये हुए जल के कारण भूमिगत जल तल ऊपर उठ जाता है। फलस्वरूप कहीं कहीं थोड़ी सी भूमि खोदने पर ही प्रचुर मात्रा में जल उपलब्ध हो जाता है। ऐसे स्थानों पर मरुद्यान बन जाते हैं जो मानव और आज मानव आवास के लिए अच्छे स्थान होते हैं। इस, इसके अतिरिक्त संसार में जहाँ जहाँ मरुस्थल पाए जाते हैं, वहाँ से हवा काफ़ी मात्रा में धूल के कणों को ले जाकर अन्यत्र जमा कर देती है। इस प्रकार से जमा हुए धूल के कणों को लोयस कहते हैं। इस निक्षेपण का यह नाम जर्मनी के अल्सेस प्रांत में लोयस गाँव के आधार पर पड़ा। वहाँ ऐसी चट्टानों का प्रचुर निक्षेप पाया जाता है। लोयस एक हल्के भूरे रंग की मिट्टी है। इसके कण बालू कणों से छोटे होते हैं। ये जल में सरलता से घुल जाती है। यह ढेर के रूप में मिलती है। इस मिट्टी को नदियाँ सरलता से काट देती हैं, इसलिए इनमें गहरी घाटियाँ होती हैं। इसके अतिरिक्त पवन के निक्षेपण कार्य द्वारा बजादा या प्लाया आदि कई भू आकृतियों का भी निर्माण होता है। तो बच्चों, आज के लिए बस इतना ही। Thank you.